सादर नमस्कार। Jansarokarmanchtonk पर आप सभी का स्वागत भी है और आप सभी का आभार। मैं बता दूं तो मैं हूं मनीषा कंठालिया। अगर जड़ों की बात करूं तो मैं आती हूं राजस्थान के उस प्यारे से शहर से, उदयपुर शहर से, जिसे झीलों की नगरी कहते हैं, वेनिस ऑफ ईस्ट कहते हैं। उसी की हसीन वादियों में पली बढ़ी हूँ और वहीं से मैंने कंप्यूटर्स में ग्रेजुएशन किया, पोस्ट ग्रेजुएशन किया मैंने कंप्यूटर्स में और MSc किया है मैथ्स में। और ये टेक्निकल डिग्रीज लेने के बाद भी, क्योंकि जो दिल है ना हमारा, वो थोड़ा शुरू से बचपन से ही लगाव और झुकाव हिंदी की तरफ, हिंदी कविताओं की तरफ रहा, इसलिए वो रुझान कहीं ना कहीं हमें आज इस मुकाम पर लेकर आया है कि आज जब मैं आप सबसे बहुत दूर यहाँ केन्या में रहती हूँ, अफ्रीका में रहती हूँ, कहने को ये दूरियाँ हैं, लेकिन आज हम और आप इतना एक दूसरे के साथ हैं इस एक डिजिटल माध्यम के ज़रिए कि ये दूरियाँ दूरियाँ नहीं लगती। और मैं यहाँ पर आजकल जो काम कर रही हूँ वो आरजे का काम कर रही हूँ। इससे पहले बहुत सारे काम अलग-अलग तरीके से कर चुकी हूँ। डिग्री मैंने साइंस में ली तो साइंस की टीचर रह चुकी हूँ, ऑल इंडिया रेडियो में काम कर चुकी हूँ जब मैं भारत में थी तब। और उसके बाद फाइनेंस से कोई लगाव नहीं, कोई जुड़ाव नहीं, लेकिन फाइनेंस का काम भी किया। और इन सब कामों के बाद फाइनली, क्योंकि जब ऑल इंडिया रेडियो में थी तभी से शायद दिल में ये कसक थी कि मुझे रेडियो बहुत अच्छा लगता है और वही काम मुझे करना है, तो आज मैं अपने उस काम के साथ हूँ, यहाँ परदेश में हूँ। लेकिन बहुत खुशी की बात है कि यहाँ मुझे हिंदी में काम करने का अवसर मिला है और हिंदी में मैं रेडियो के ज़रिए अपनी कहानियाँ सुनाती हूँ। और आज आप सबने मुझे आमंत्रित किया है कविताएं सुनाने के लिए, तो मैं अपनी कविताओं से आप सबको जोड़ूंगी। और आप सबको जोड़ूं उससे पहले आ, सबसे पहले जो एक हम जितने भी कवि हैं सब इस बात से ज़रूर रूबरू करते होंगे कि आ, हम सभी जो कुछ भी लिखते हैं वो माँ शारदे की कृपा और उनकी आराधना के बगैर संभव नहीं है। ये शुरुआत करती हूँ मैं माँ के नाम अपनी ये अर्चना, अपनी ये आराधना अर्पित करते हुए। सुनिएगा। शब्द शब्द वरदान तुम्हारा, अक्षर अक्षर गान तुम्हारा। शब्द शब्द वरदान तुम्हारा, अक्षर अक्षर गान तुम्हारा। तुमसे गीत जन्म लेते हैं, हर कविता में प्राण तुम्हारा। शब्द शब्द वरदान तुम्हारा, मान तस में भाव जगा कर हर रचना तुम ही रचती हो।
मानतस में भाव जगाकर हर रचना तुम ही रचती हो। प्रणय लिखूं या प्रीत लिखूं मैं, हर पाती तुम ही लिखती हो। हाँ मुझ निर्बुद्धि के हाथों, हाँ मुझ निर्बुद्धि के हाथों पर है देखो हाथ तुम्हारा। शब्द शब्द वरदान तुम्हारा। तेरी वीणा के तारों से झंकृत है संसार ये सारा। तेरी वीणा के तारों से झंकृत है संसार ये सारा। तेरी छवि कमल के ऊपर देखी और ये मन है हारा। नभ में अरुण उदय होते ही, नभ में अरुण उदय होते ही छू लेता है चरण तुम्हारा। शब्द शब्द वरदान तुम्हारा। और अब आप सभी के सामने इस गीत का अंतिम बंद रखती हूँ और आप सभी कविवर जो भी सुन रहे हैं उन सभी को समर्पित करती हूँ। आखिरी बंद रखती हूँ इस गीत का, माँ की आराधना का आखिरी गीत, आखिरी बंद। हास्य वीर श्रृंगार की बातें तुम बिन कहाँ शुरू होती हैं। हास्य वीर श्रृंगार की बातें तुम बिन कहाँ शुरू होती हैं। आलापों की गूंज में मुखरित तेरी ही तो ध्वनि होती है। काव्य के इस संसार के ऊपर, काव्य के इस संसार के ऊपर सदा रहे ये हाथ तुम्हारा। शब्द शब्द वरदान तुम्हारा, शब्द शब्द वरदान तुम्हारा, अक्षर अक्षर गान तुम्हारा। तुमसे गीत जन्म लेते हैं, हर कविता में प्राण तुम्हारा। शब्द शब्द वरदान तुम्हारा। चलिए आगे बढ़ें। उससे पहले चंद दिनों पहले अपने ही बारे में ये ख्याल मेरे जहन में आया तो कागज़ पर उतर कर आया है। माँ ने शायद कुछ सोचकर मेरे जहन में ये बात भेजी और अपने बारे में कुछ लिखने का तुच्छ सा दुस्साहस मैंने तब कर लिया। तो ये चार पंक्तियाँ अपने बारे में कहती हूँ और आप सबके साथ जुड़ती हूँ कि मंजिलों को मिली है नई एक दिशा, मंजिलों को मिली है नई एक दिशा, स्वप्न बुनने लगी है नई हर निशा, स्वप्न बुनने लगी है नई हर निशा, भाव की सेज पर शब्द सजने लगे, भाव की सेज पर शब्द सजने लगे, वक्त की लेखनी को मिल गई मनीषा, वक्त की लेखनी को मिल गई मनीषा, वक्त की लेखनी को मिल गई मनीषा। तो बस जब हम आगे बढ़ते हैं तो जब माँ की आराधना की है तो उसके बाद उस माँ के नाम कुछ शब्द ज़रूर बनते हैं जिसने जन्म दिया, <clears throat> जिसने ये शब्द दिए, जिसने ये कंठ दिया। तो मैं अपनी माँ के नाम एक गीत पढ़ना चाहती हूँ आप सभी के सामने। आशा करती हूँ कि आप सभी को पसंद आएगा। माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया, माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया, जीवन के बीते हर पल ने मुझको ये समझाया, माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया, माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया। बचपन में आंचल में तेरे मैं छिप जाया करती थी, बचपन में आंचल में तेरे मैं छिप जाया करती थी, और उसके पर्दे से फिर ताक झांक मैं करती थी, क्या घर क्या बाहर हर पल उंगली तेरी थामी, तेरे साथ ही मैंने अपनी पहली टॉफी बांटी, क्या घर क्या बाहर हर पल उंगली तेरी थामी, तेरे साथ ही मैंने अपनी पहली टॉफी बांटी। बंद गीत का मैं आप सबके सामने रखती हूँ अब कि जो कुछ मुझको आता है माँ सब तुमसे है सीखा, जो कुछ मुझको आता है माँ सब तुमसे है सीखा, रब ने नहीं तुमने खींची मेरी किस्मत की रेखा, मेरी हर तारीफ में होती है तारीफ तुम्हारी। तेरी हर मुस्कान में रहती, मेरी हर मुस्कान में रहती तेरी ही तो हंसी। मेरी हर तारीफ में होती है तारीफ तुम्हारी, हर मुस्कान में छिपी रहे तेरी ही तो हंसी। तेरी बस इतनी ही चाहत मुझ पर पड़े न गम का साया। माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया। माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया। दिन भर बातें कर लूं फिर भी कुछ बाकी रह जाता है। दिन भर बातें कर लूं फिर भी कुछ बाकी रह जाता है। तेरा मेरा नाता जग में सबसे प्यारा नाता है। दूरियां लिखी किस्मत में पर दिल दूर कहाँ रह पाता है। यादों की गलियों में घूमे थक कर तेरी गोदी में सो जाता है। सच कहती हूँ माँ ऐसा सुख मैंने और कहीं ना पाया। माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया। माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया। माँ तुम बस मेरी माँ हो और मैं हूँ तुम्हारी छाया। और एक गीत है मेरे जहन में जो मैं अक्सर कह दिया करती हूँ। हमारा जो देश है, ख़ास तौर से हमारे देश की ही पर रंग को लेकर बड़ी बातें होती है। गोरे रंग वालों को बड़ा अच्छा माना जाता है और सांवली, और ख़ास तौर से अगर कोई लड़की है सांवली, तो उस बेचारी को ज़िंदगी भर काफ़ी कुछ सुनना पड़ता है। बस उसी बात को लेकर अगर वो सांवली है तो किससे शिकायत करेगी। हमारे तो सारे भगवान भी सांवले हैं ना, और सबसे ज़्यादा हम जिन्हें पूजते हैं सांवले सलोने श्री कृष्ण। तो ये जो गीत है इसे मैं भजन नहीं कहकर यही कहती हूँ कि उस लड़की की शिकायत है श्री कृष्ण से, तो बस वही आप सबके सामने पढ़ती हूँ, सभी के नाम पढ़ती हूँ। कृष्ण को ये शिकायत उस सांवली सलोनी की। कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी। कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी। नहीं पूनम का चांद, नहीं पूनम का चांद, मैं हूँ काली माँ अमावस के जैसी। कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी।
पहला बंद रखती हूँ आप सबके सामने इस गीत का। ये जग तेरा माया तेरी, शाख पे गाती वन प्रिया तेरी। ये जग तेरा माया तेरी, शाख पे गाती वन प्रिया तेरी। बोल तो उसके सबको लुभाते, देख उसे फिर क्यों फिर जाते, देख उसे फिर क्यों फिर जाते, क्योंकि गौर वर्णा नहीं वो, क्योंकि गौर वर्णा नहीं वो, है नैनों में अंजन के जैसी। कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी। बंद इस गीत का कि एक शिकायत तुझसे है कान्हा, तू जो श्यामल छवि में आया। एक शिकायत तुझसे है कान्हा, तू जो श्यामल छवि में आया। राधा को क्यों अप अमला बनाया, इस जग को तूने भरमाया, इस जग को तूने भरमाया। सौंदर्य की उपमा सभी ने, सौंदर्य की उपमा सभी ने दी है क्यों रम्या के जैसी। कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी। गीत का तीसरा बंद आप सबके सामने रखती हूँ। काल व्रंत छवि में मनमोहक, जग ने तुझको है अपनाया। काल व्रंत छवि में मनमोहक, जग ने तुझको है अपनाया। पर मेरी कृष्णित काया को देख मुझे सबने ठुकराया, देख मुझे सबने ठुकराया। और मेरे उजले से मन को, और मेरे उजले से मन को पीड़ा दी कुब्जा के जैसी। कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी। और आखिरी बंद, तेरी ही शरणागत हूँ मैं, छोड़ दे चाहे तू अपना ले। तेरी ही शरणागत हूँ मैं, छोड़ दे चाहे तू अपना ले। इस जग के झूठे बंधन से मेरे मन को आज बचा ले, मेरे मन को आज बचा ले। ग्रीष्म सी तड़पन को मेरी, ग्रीष्म सी तड़पन को मेरी, ठंडक दे पावस के जैसी। कृष्ण तेरी राधिका नहीं मैं, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी, श्यामा हूँ मैं तेरे जैसी। शिकायत का ही सिलसिला मैंने शुरू किया है, तो चलिए एक शिकायत और है मेरे पास। ये शिकायत है मंथरा की। दरअसल शिकायत भी नहीं है, उसकी सिर्फ पुकार है, गुहार है। और ये कविता है जो अभी चंद दिनों पहले अमेरिका से एक बुक पब्लिश हुई है, राम काव्य। तो राम काव्य की जो ये पुस्तक अमेरिका से बहुत जल्द इसका प्रिंटिंग वर्जन भी इंडिया में अवेलेबल होने वाला है, उस बुक में मेरी ये कविता जो है ये पब्लिश हुई है। तो मैं आप सबके सामने पढ़ना चाहती हूँ ये कविता जो मंथरा की पुकार है। खड़ी सोचती आज मंथरा, ये क्या मन में समाई। खड़ी सोचती आज मंथरा, ये क्या मन में समाई। घाव हृदय में कैसा आया, कैसी बात बनाई। निमित्त मुझे बना सृष्टा ने अपनी ही थी कराई, निमित्त मुझे बना सृष्टा ने अपनी ही थी कराई। फिर बताओ क्यों कर मैं इस कारागृह में आई, मैं इस कारागृह में आई। जी हाँ, जब उसे राम के वनवास के बाद कारागृह में भेज दिया जाता है, तब उसके जहन में ये सारे सवाल उठते हैं कि आखिर क्या बात हुई, क्यों ऐसा हुआ मेरे साथ और मैं यहाँ पर क्यों हूँ, जबकि ये तो मैं निमित्त हुई, सृष्टा ने मुझे निमित्त के तौर पर भेजा था। तो बस इसी पर वो अपनी बात कहती है। आगे उसकी और क्या-क्या भावनाएं हैं वो आप सबके साथ जोड़ती हूँ मैं, और ये उसके मन में क्या-क्या भावनाएं उठती है वो आप सबके सामने रखती हूँ कि उसका जीवन कैसा था आप सभी जानते हैं। मेरे जीवन में प्रकाश की किरण कहीं भी ना थी। वो कहती हैं कि मेरे जीवन में प्रकाश की किरण कहीं भी ना थी, ना रूप लावण्य मिला और अथाह संपत्ति भी ना थी। मेरे जीवन में प्रकाश की किरण कहीं भी ना थी, ना रूप लावण्य मिला और अथाह संपत्ति भी ना थी। एक आस कैकई थी जिससे मिलता संबल था, एक आस कैकई थी जिससे मिलता संबल था, उसमें भी दुत्कार लाड़ के सम्मिश्रण का बल था। अपना कहकर भी रानी की दृष्टि में रही पराई, अपना कहकर भी रानी की दृष्टि में रही पराई, फिर बताओ क्यों कर मैं इस कारागृह में आई, मैं इस कारागृह में आई। वागेश्वरी ने वाणी पर ऐसा अधिकार जमाया। वो आगे कहती हैं कि वागेश्वरी ने वाणी पर ऐसा अधिकार जमाया, प्रज्ञा पर मानो अमस का अंधकार था छाया। विरचि ने विरहत कारज था मुझसे करवाया, विरचि ने वृहत कारज था मुझसे करवाया, अवतारित मधुलिपि को उसके गंतव्य तक पहुंचाया। जग हितकारिणी होकर विष का प्याला ही मैं पाई, जग हितकारिणी होकर विष का प्याला ही मैं पाई, फिर बताओ क्यों कर मैं इस कारागृह में आई, मैं इस कारागृह में आई। कथा राम की लिखने वाले तुलसी जरा बता दो, कथा राम की लिखने वाले तुलसी जरा बता दो, पश्चाताप करने की मुझको कोई वजह सुझा दो। कथा राम की सुनने वाले तुलसी जरा बता दो, पश्चाताप करने की मुझको कोई वजह सुझा दो। मेरे वचन कैकई न सुनती राम क्या वन को जाते, मेरे वचन कैकई न सुनती राम क्या वन को जाते, दशानन की मृत्यु का कहो कैसे वृत्तांत सुनाते, दशानन की मृत्यु का कहो कैसे वृत्तांत सुनाते। घृणा नहीं मीठे बोलों की अभिलाषा में लाई, घृणा नहीं मीठे बोलों की अभिलाषा में लाई, फिर बताओ क्यों कर मैं इस कारागृह में आई, मैं इस कारागृह में आई। श्रृंगार जो है, प्रेम जो है, वो आ, हमारे सारे रसों में सर्वोत्तम माना जाता है, सबसे ज़्यादा उसको जो है अच्छा कहा जाता है और कविता में तो श्रृंगार का अपना ही अलग रूप है। तो मैं अब आपको लेकर चलती हूँ श्रृंगार रस की तरफ और ये पहला विशुद्ध श्रृंगार का गीत आप सबके सामने पढ़ती हूँ। चूड़ी खन की बिंदिया चमकी, चूड़ी खन की बिंदिया चमकी, छन की पायल पाँव में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गांव में, मेरे मन के गांव में। चूड़ी खन की बिंदिया चमकी, चूड़ी खन की बिंदिया चमकी, छन की पायल पाँव में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गांव में, मेरे मन के गांव में। सूने मन के आंगन में मैं दीप जलाए बैठी थी, सूने मन के आंगन में मैं दीप जलाए बैठी थी, कब आएंगे साजन मेरे आस लगाए बैठी थी, कब आएंगे साजन मेरे आस लगाए बैठी थी। आए तो बैठा दूं, आए तो बैठा दूँ उनको मैं जुल्फों की छाँव में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गाँव में, मेरे मन के गाँव में। चूड़ी खनकी बिंदिया चमकी, चूड़ी खनकी बिंदिया चमकी, छनकी पायल पाँव में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गाँव में, मेरे मन के गाँव में। है आज प्रणय की बेला जी चाहे कि मैं श्रृंगार करूँ, है आज प्रणय की बेला जी चाहे कि मैं श्रृंगार करूँ, अब तक जो सपने देखे थे सबको मैं साकार करूँ। और उनको पहना दूँ, और उनको पहना दूँ अपने ये बाहों के हार में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गाँव में, मेरे मन के गाँव में। चूड़ी खनकी बिंदिया चमकी, चूड़ी खनकी बिंदिया चमकी, छनकी पायल पाँव में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गाँव में, मेरे मन के गाँव में। भीगी भीगी रुत सावन की पतझड़ जैसी लगती थी, भीगी भीगी रुत सावन की पतझड़ जैसी लगती थी, बिन साजन के गीत विरह के मैं तो गाती रहती थी। अब जाकर ठंडक पाई है, अब जाकर ठंडक पाई है दिल के जलते घाव में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गाँव में, मेरे मन के गाँव में। आखिरी बंद गीत का। प्रश्न नहीं उत्तर लिखने हैं जीवन के हर दर्शन के, प्रश्न नहीं उत्तर लिखने हैं जीवन के हर दर्शन के, नव पल्लव नव सुमन खिलाने हैं जग के सब हर उपवन में, नव पल्लव नव सुमन खिलाने हैं जग के हर उपवन में। तेरी मेरी प्रीत से भर दूँ, तेरी मेरी प्रीत से भर दूँ ये सारा संसार मैं, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गाँव में, मेरे मन के गाँव में। चूड़ी खनकी बिंदिया चमकी, चूड़ी खनकी बिंदिया चमकी, छनकी पायल पाँव में, प्रियतम मेरे आके बसे हैं मेरे मन के गाँव में, मेरे मन के गाँव में। बाद अब मैं आपको लेके चलती हूँ एक गज़ल की तरफ। गज़ल जो है उसमें ये जो प्रेम है, प्रेम की जो मधुर भावनाएं हैं, उसमें आगे चलकर जब थोड़ा कहीं दूरियाँ आने लगती हैं तो जो भाव उभरते हैं, कुछ वही भाव इस गज़ल में है। आप सबके सामने पढ़ती हूँ, सुनिएगा। फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। मसरूफियत है ज़िंदगी से, मसरूफियत है ज़िंदगी से वास्ता होता गया। फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। रफ्ता रफ्ता जो कभी उतरा था मेरी रूह में, रफ्ता रफ्ता जो कभी उतरा था मेरी रूह में, वक्त ने करवट यूँ ली वो, वक्त ने करवट यूँ ली वो अजनबी होता गया। फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। सोहबत में उसकी मुस्कुराना, सोहबत में उसकी मुस्कुराना सीखा तो था मैंने कभी, मुस्कुराने का सबब अब, मुस्कुराने का सबब अब बेसबब होता गया। फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। लगता था मेरे पाँव तो पड़ते नहीं ज़मीं पे हैं, लगता था मेरे पाँव तो पड़ते नहीं ज़मीं पे हैं। औंधे मुँह अब यूँ गिरी हूँ, औंधे मुँह अब यूँ गिरी।
हूँ। आसमां रोता गया, फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया। मजबूरियों का नाम लेकर, मजबूरियों का नाम लेकर दूरियाँ बढ़ा ली हैं। था कभी वो पल कि जिसमें, था कभी वो पल कि जिसमें रात दिन खोता गया, फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया, फासला बढ़ता गया और प्यार कम होता गया, प्यार कम होता गया। कि चल छोड़ चलें ये शोरो गुल का शहर, चल छोड़ चलें ये शोरो गुल का शहर, किसी वीरान से कर्रियाँ को बसाया जाए। इन आबादियों में बसता नहीं अपना कोई, इन आबादियों में बसता नहीं अपना कोई, बर्बाद गुलिस्तां में जाकर उसे ढूंढा जाए, बर्बाद गुलिस्तां में जाकर उसे ढूंढा जाए, उसे ढूंढा जाए। आखिरी रंग, हास्य का रंग, वो भी मैं आप सबके साथ बांट लेना चाहती हूँ चलते चलते। और ये कोरोना का वक्त, अभी तो सब कुछ कोरोना नहीं गया है, लेकिन ज़िंदगी सामान्य हो गई है। ज़िंदगी को हमने उसके साथ जीना सीख लिया है, उसके साथ चलना सीख लिया है, घूमना सीख लिया है। लेकिन एक वक्त था जब हम सभी घर में कैद थे। तो जब घर में कैद थे, लॉकडाउन का वो वक्त, जब तक इस कंडीशन में आने के टाइम एक हाउसवाइफ, उसके जहन में क्या ख़यालात आते थे और उसको क्या परेशानी महसूस होती थी, वही मैंने ये कोशिश की है थोड़ा हास्य का पुट डालने की। अगर आपको लगे तो बिल्कुल आप समर्थन दीजिएगा और अपने आसपास की महिलाओं ने के बारे में सोचिएगा तो शायद आप उस चीज़ को जुड़ से जुड़ सकें। आत्मनिर्भर भारत की कहे पहले नहीं सोची, आत्मनिर्भर भारत की कहे पहले नहीं सोची, वोकल फॉर लोकल की पोथी पहले नहीं बाँची, अजी वोकल फॉर लोकल की पोथी पहले नहीं बाँची। हाय दैया चाइना से ये कोरोना ना आता, हाय दैया चाइना से ये कोरोना ना आता, और इस बर्तन चौके में हमको ना घिसवाता। हाय इस बर्तन चौके में हमको ना घिसवाता। सीरियल सारे छूट गए, शॉपिंग भी हो ना पाती। सीरियल सारे छूट गए, शॉपिंग भी हो ना पाती। हस्बैंड रहते दिन भर घर में जैसे हों बाराती। हस्बैंड रहते दिन भर घर में जैसे हों बाराती। ऊपर से कहते हैं रोज चपाती नहीं भाती। अरे ऊपर से कहते हैं रोज चपाती नहीं भाती। ओ मेरी मास्टर शेफ कभी पिज्जा क्यों नहीं बनाती। अरे ओ मेरी मास्टर शेफ कभी पिज्जा क्यों नहीं बनाती। और फिर उनका यूं चढ़ाना हम पर भारी पड़ जाता। कभी पिज्जा बर्गर तो कभी समोसे है बनवाता। हाय दैया चाइना से ये कोरोना ना आता। हाय दैया चाइना से ये कोरोना ना आता। मेड हमारी बोले I am working from home. Maid हमारी बोले I am working from home. धर के सर पे हाथ हम देख रहे हैं व्योम। अरे धर के सर पे हाथ हम देख रहे हैं व्योम। और अगले पल से करते क्लीन हमारा होम। और अगले पल से करते क्लीन हमारा होम। हाथ हमारे लगा गलाने साबुन का ये फोम। अजी हाथ हमारे लगा गलाने साबुन का ये फोम। उफ तौबा धो धो कपड़े जी अपना है घबराता। उफ तौबा धो धो कपड़े जी अपना है घबराता। वॉशिंग मशीन ले आने को हर पल है तड़पाता। हाय दैया चाइना से ये कोरोना ना आता। हाय दैया चाइना से ये कोरोना ना आता। और अब बस आखिर में वो क्या कहना चाहती है, आखिरी बंद आप सबके सामने रखती हूँ और आप सबकी नज़र आखिरी बंद। वोकल फॉर लोकल हम तो हो गए अब तो भाई, कि वोकल फॉर लोकल हम तो हो गए अब तो भाई। अब तो जल्दी आजा रे आजा मेरी बाई, अरे अब तो जल्दी आजा रे आजा मेरी बाई। तुझको देख पुकार रही है बरामदे की काई, तुझको देख पुकार रही है बरामदे की काई। और धोने के लिए अब मैं घड़ी डिटर्जेंट लाई, और धोने के लिए अब मैं घड़ी डिटर्जेंट लाई। पार्लर जाने को जी मेरा कितना है घबराता, अरे पार्लर जाने को जी मेरा कितना है घबराता। पतंजलि का फेस वॉश कितना मुखड़ा चमकाता, जी पतंजलि का फेस वॉश कितना मुखड़ा चमकाता।
अब इस सारे झंझट से पीछा मुझको छुड़वाना, अब इस सारे झंझट से पीछा मुझको छुड़वाना, इन उखड़े बिखरे बालों को नए शेड में रंगवाना, किटी में फिर अपने फैशन का जलवा भी दिखलाना, और कहूँ क्या जाकर मुझको पानी पूरी भी खाना, और कहूँ क्या जाकर मुझको पानी पूरी भी खाना। हाय सपने क्या क्या ये दिल मुझको दिखलाता, हाय सपने क्या क्या ये दिल मुझको दिखलाता, पर सोशल डिस्टेंसिंग से सब धरा रह जाता, हाय दैया चाइना से ये कोरोना ना आता। ये कोरोना ना आता तो शायद हम और आप आज इस तरह बैठकर ये गुफ्तगू नहीं कर रहे होते, ये कविता मैं आप सबको नहीं सुना रही होती, इस पटल पर नहीं, आप लोग शायद भारत में कहीं बैठे कोई कवि सम्मेलन का लुत्फ़ ले रहे होते और हम जो प्रवासी भारतीय हैं और मेरी तरह बहुत से लोग हैं जो भारत से बाहर रहते हैं और बहुत सुंदर कविताएं लिखते हैं, उन सब की कविताओं को मंच नहीं मिल पाता। <laughs> कोरोना ने मुझे नहीं सताया, लेकिन मैंने आप सबको बताया कि किस किस को सताया होगा, किस तरह से सताया होगा, एक अनुमान लगाया मैंने और आप सबसे मैंने तो ये बांटा है कि आप सबका साथ हमें नहीं मिलता अगर ये कोरोना ना आता। तो इसलिए कोरोना की जय, चाहे इसने जितना भी सताया हो, जितना भी हमें दुख दिया हो इस साल 2020 में, 20 में, लेकिन कुछ चीज़ें वो हमारे लिए अच्छी छोड़ के गया है, कुछ ज़िंदगी के सबक हमारे लिए छोड़ के गया है जो शायद हम इस महामारी से पहले नहीं सीख पाते। चलिए, आप सबके साथ जुड़कर और आप सबके साथ ये अपनी कविताएं शेयर करके मुझे बहुत अच्छा लगा। जन सरोकार मंच ने जो मुझे ये अवसर दिया, देवेंद्र जी ने मुझे जो ये अवसर दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप सबसे चलने की इजाज़त लेती हूँ।